उधारन दो एक उत्तर लेंस की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है एक 2 सेंटीमीटर लंबाई की वस्तू लेंस से 15 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है लेंस द्वारा बने प्रतिविम की प्रकृती, इस्तिती तथा आकार ग्याद कीजिए लेंस का आवर्धन भी ग्याद कीजिए उधारन दो हल प्रश्ना नुसार हमें यहाँ पर एक उत्तर लेंस दिया गया है इस उत्तर लेंस का प्रकाशिक केंद्र O है लेंस से 15 सेंटीमीटर दूरी पर वस्तू A B है जिसकी उचाई 2 सेंटीमीटर है और साथ ही हमें लेंस की फोकस दूरी दी गई है जो की 10 सेंटीमीटर है वस्तू से आपतित किरन जो है उसका एक आपतित किरन यह दिख रही है जो अपवर्तित होकर हमें यहाँ प्राप्त हो रही है साथ ही एक जो दूसरी आपतित किरण हमें दिखाई दे रही है वो प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजर रही है और अपवर्तन के पश्चात ये दोनों किरणे इस बिंदू पर प्रतिछेद करती है जहां हमें B-A- प्रतिवें प्राप्त हो रहा है उधारन दो हल प्रशना नुसार हम यहाँ पर देख सकते हैं कि एक उत्तल लेंस हमारे पास है जिसका प्रकाशिक केंद्र O है उत्तल लेंस से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु A-B है जिसकी उंचाई 2 सेंटीमीटर है वस्तु से यह हमें एक आपतित किरण दिखाई दे रही है जो कि अपवर्तित हो रही है यहाँ पर और उसी प्रकार दूसरी आपतित किरण प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजर रही है इनके अपवर्तन के पश्चाथ यह दोनों अपवर्तित किरणे A-B बिंदो पर मिलती है और इसलिए हमें यहाँ पर B-A- प्रतिविम वस्टू का प्राप्त हो रहा है हमें वस्टू की इस्थिति, प्रकृति, आकार और आवर्धन शमता ग्यात करनी है तो चलिए सबसे पहले हम वस्टू की जो दूरी है उसे लिख ले प्रश्ट में दिया गया है वस्टू की दूरी जो है वो 15 सेंटिमीटर है पर उत्तल लेंस में है इसलिए हम इसे लिखेंगे रिंट 15 सेंटिमीटर कार्ति निर्देशांग पद्दिती के अनुसार क्योंकि या मूल बिंदू से हमें किस और दिखाई दे रहा है बाई और मूल बिंदू के बाई और है तो उसे हम क्यासे लेंगे रिनात्मक लेंगे ठीक है इसके बाद हम बात करते हैं फोकस दूरी फोकस दूरी प्रश्ट में है 10 cm उत्तर लेंस के लिए है तो ये होगी धनात्मक अब हमें ग्याद करना है V तो हम उप्योग करेंगे लेंस के लिए जो फोकस दूरी का सूत्र है उसका उप्योग करेंगे लेंस के लिए फोकस दूरी का सूत्र वो हमारे पास होगा 1 बता F बराबर 1 बता V रिन 1 बता U F और U का हमारे पास किसका मान है? F और U का हम उसका मान रख देते हैं F तथा U का मान रखने पर F का मान 1 बता F याने की 10 1 बता V रिन एक बटा U की जगे हमें रखना होगा रिन पंद्रा चलिए इसे आगे हल करते हैं पक्षांतर कर ले हम या फिर एक बटा 10 बराबर पहले इसे हल कर लेते हैं यह भी रिन आत्मक है यहां भी रिन का चिन है तो हमें मिलेगा धन एक बटे 15 हमें V कमान प्राप्ट करना है तो पक्षांतर कर लेते हैं पक्षांतर करने पर हमें मिलेगा एक बटा V बराबर एक बटा 10 रिंड एक बटा 15 इसे हल करने के लिए लगुत्तम समापड़ता की सहता से हमें क्या मिल जाएगा 30 और फिर हल करेंगे तो हमें मिलेगा 3 रिंड दो एक बटा V बराबर एक बटा 30 चलिए आगे हल करते हैं हमें समीकरन प्राप्ट हुआ था एक बटा V बराबर एक बटा 30 याने की V बराबर 30 सेंटी मीटर तो अब हम कह सकते हैं कि लेंस से प्रतिविम की दूरी कितनी है 30 सेंटी मीटर है और V का मान V का जो धनात्मक मान हमें मिल रहा है वो क्या बता रहा है कि प्रतिविम जो है वो वास्त्विक और साथी साथ उल्टा होगा V का धनात्मक मान वास्त्विक तथा उल्टा प्रतिविम को दर्शाता है अब हमें वस्त्विक प्रतिविम की प्रकृति उसके आकार को भी ग्याद करना है तो इसके लिए हमें लेंस के आवर्धन रेखी आवर्धन को ग्याद करना होगा लेंस का रेखी आवर्धन उसका सूत्र क्या है हमारे पास रेखी आवर्धन M बराबर होगा H डैश बटे H याने की वस्तु के प्रतिविम की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई पुना लेंस का रेखी आवर्धन M बराबर H डैश बटे H और हम यह भी जानते हैं कि यह मान किसके पराबर होता है V बटे U के जो रेखी आवर्धन है उसका मान V बटे U भी होता है और H डैश बटे H भी चलिए इसका मान हम रखते हैं कि H डैश बटे H और V बटे U में हम U, V तथा H का मान रख लेते हैं कि इसमें जब हम इसका मान रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा एच डैश बटे एच यहने की जो वस्तू की उन लंबाई हमको दी गई थी वो कितनी है दो बराबर वी अभी हमने ग्याद किया यह है तीस सेंटिमीटर और यू का मान हमारे पास है रिंड पंद्रा आगे हल करते हैं हमें जो समिकरन प्राप्त हुआ था वह है एच डैश बटे दो बराबर तीस बटे रिंड पंद्रा यहां से हम एच डैश का मान प्राप्त कर सकते हैं एच डैश बराबर हो जाएगा तीस गुणी दो बटे रिंड पंद्रा और हमें मिलेगा एच डैश बराबर रिंड चार चलिए आगे हम रेखी आवर्धन एम का मान प्राप्त करते हैं वी बटे यू की साहता से पुना हम जानते हैं कि लेंस का रेखी आवर्धन एम बराबर वी बटे यू भी होता है तो एम बराबर वी का मान हमारे पास है तीस और यू का मान है रिंड पंद्रा इसलिए एम हमें कितना मिलेगा रिंड दो अब हम देख सकते हैं कि एच का मान हम देख सकते हैं कि हमारे पास एच डेश का मान जो आ रहा है वो भी रिंड आत्मक है और एम का मान जो आ रहा है वो भी रिंड आत्मक है तो यहाँ एम तथा एच डेश के मान का रिंड आत्मक है चिन उल्टा तथा वास्त्विक उल्टा तथा वास्त्विक प्रतिवियम को दर्शाता है दर्शाता है अत्तह एक वास्त्विक उल्टा तथा वास्त्विक उल्टा तथा इसके लंबाई कितनी होगी प्रतिवियम की हमें कितना मिला है है एश डेश चार सेंटिमीटर तो इसकी लंबाई जो हो गई वह हो गई चार सेंटिमीटर चार सेंटिमीटर लंबा प्रतिवियम लेंस से हमें वी का मान कितना प्राप्त हुआ था 30 याने कि वह लेंस से कितनी दूरी पर है 30 सेंटिमीटर साथ ही प्रश्ट में लेंस का आवर्धन भी ज्याद करने के लिए कहा गया है तो हमने देखा कि वस्तु की उचाई 2 सेंटिमीटर और उसके प्रतिविम की उचाई हमें प्राप्त हुआ चार सेंटिमीटर तो यह प्रतिविम वस्तु से कितना आवर्धित हुआ दो गुना ज्यादा आवर्धित है इस प्रकार प्रेश्न हल हुआ यहां M तथा H डेश के मान का रिनात्मक चिन्ध उल्टा तथा वास्त्विक प्रतिविम को दर्शाता है अता एक वास्त्विक उल्टा तथा 4 cm लंबा प्रतिविम लेंज से 30 cm दूरी पर बनता है यह प्रतिविम वस्तु से 2 गुना ज्यादा आवर्धित है